Hey guys, uh, welcome to Unacademy. So know your college series में आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत बढ़िया कॉलेज है IMT Ghaziabad. इसके तीन कैंपसेस हैं, बल्कि चार कैंपस हैं। IMT Ghaziabad है, नागपुर, हैदराबाद एंड दुबई में भी इसका कैंपस है। तो आज हम डिस्कस करेंगे IMT Ghaziabad. जब आप फॉर्म भरोगे ना, इसके एप्लीकेशन फॉर्म में कंबाइन तीनों कॉलेजेस का एक सिंगल फॉर्म होगा। क्या क्या इस एग्जाम के लिए, किस इस कॉलेज के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इसका प्लेसमेंट रिकॉर्ड है, किस तरह से आप इसमें एडमिशन ले सकते हो, एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगा और सारी जानकारी, क्या इसका मेन जो आपको समझना होगा, फीस एंड प्लेसमेंट, क्या ये इस कॉलेज में एडमिशन लेना अच्छा रहेगा। तो देखो, if you are average student, जैसे कि कैट में uh, कुछ स्टूडेंट जो अच्छा स्कोर करते हैं वो आईआईएम्स में जाते हैं, उसके बाद कुछ अदर कॉलेजेस में जाते हैं। मतलब अगर हम टॉप 50 कॉलेज की बात करें तो IMT is there in that list. Top college को अगर आप टारगेट कर रहे हो, देखो more than two lakh fifty thousand student give CAT exam और more than eighty thousand student give XAT exam. तो ऐसा तो नहीं है कि हर स्टूडेंट कैट के थ्रू iim में चला जाएगा या टॉप कॉलेज में चला जाएगा। कुछ एवरेज स्टूडेंट भी होते हैं, राइट। जब आप, अगर आप कैट में अच्छा स्कोर करते हो, 93, 95 के आसपास आप स्कोर करते हो, your communication skills are good, then कुछ टॉप iim से कंपेयर कर सकते हैं इस कॉलेज को, आईएमटी को, राइट। बहुत सिंपल प्रोसेस होगा इसमें, केवल पर्सनल इंटरव्यू होता है आपका। अगर कैट, जेट और जीमेट का स्कोर अच्छा है तो you can get admission to this school, इस कॉलेज। एंड रिमेंबर, जो आपका डिग्री होती है, जो आपने कॉलेज में, जो आपने दो साल में पढ़ाई की होगी, उसकी डिग्री की जो वैलिडिटी होती है या उसकी जो इफेक्टिव होता है वो आपके एक साल या छह महीने तक होता है। उसके बाद आपका वर्क कल्चर, कैसा आप काम करते हो, उस पर डिपेंड करता है। बहुत से ऐसे कॉलेज है जो IMT Ghaziabad, बहुत से ऐसे स्टूडेंट है जो IMT Ghaziabad से करके बहुत अपने प्रोफेशनल लाइफ में बहुत एक्सेल करते हैं। तो आज हम डिस्कस करते हैं आईएमटी के बारे में, राइट। तो सबसे बड़ी बात जो इस कॉलेज की है, दिस रैंकिंग टॉप 50 में कॉलेज आता है, रैंक 38 बाय एनआईआरएफ ऑन दिस 2023 की जो रैंकिंग में। uh, अच्छा कैंपस है, 1983 में ओपन है, 14 एकर्स का लश ग्रीन कैंपस है, 360 स्टूडेंट इनटेक, इनटेक है इसका, ठीक है, 360 स्टूडेंट इनटेक है। एंड एमबीए की जो फीस है 19 लैक्स 53। एक्चुअली इस कॉलेज में टोटल चार कोर्सेस है जो मेजर आपको समझने हैं, चार कोर्सेस हैं, मैं आपको सारी डिटेल में बताऊंगा। तो कॉलेज के बारे में हम देख लेते हैं।
क्या क्या आपको इस कॉलेज में एडमिशन के कट ऑफ का क्या सिनेरियो रहता है। तीन एग्जाम ये एक्सेप्ट करते हैं, कैट 22, जेट 23। अच्छा, अब अगर हम लास्ट ईयर की बात करें तो कैट 23 में, कैट 22 में इन्होंने 90 परसेंटाइल मिनिमम कट ऑफ रखा था, जेट में भी 90 परसेंटाइल मिनिमम कट ऑफ, और जीमेट का स्कोर 2019 से 23 के बीच में अगर आपने जीमेट दिया है तो 650 is the minimum cut off, right. अब एक और एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपका एक्सेप्शनल प्रोफाइल है, आपका एकेडमिक अच्छा है, आपका वर्क एक्सपीरियंस है, आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में है, आपने प्रोफाइल में कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज किए हुए हैं, तो उसमें थोड़ा आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है। कैट में 87 टू 90 परसेंटाइल कट ऑफ है, जेट के लिए 87 90, जीमेट 620 टू 630। ओके, अगर आपका बहुत अच्छा वर्क एक्सपीरियंस है, 2 साल 3 साल आपने बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर में जॉब किया हुआ है, तो उसमें भी आपको थोड़ा रिलैक्सेशन मिलता है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है, राइट। IMT Ghaziabad में जो फाइनल जनरल कैटेगरी का एक्चुअल कट ऑफ जो जाती है वो 93 परसेंटाइल के आसपास जाती है, जेट या कैट की, राइट। कुछ बच्चे समझते हैं कि IMT Ghaziabad से अच्छा कुछ IIMs बेटर है, तो वो depending upon person to person किस तरह से आप वर्कआउट करते हो। मेरे ख्याल से अगर आप कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है आपकी, और दिल्ली के पास एनसीआर में बहुत बढ़िया कॉलेज है IMT Ghaziabad, क्योंकि जैसे IIMs के कुछ बेबी IIM से बहुत इंटीरियर में है, this is good college Delhi के पास होने में, इसमें बच्चों को प्लेसमेंट में बहुत हेल्प होती है। नाउ अब इसमें हम देखते हैं कि कोर्सेस क्या क्या है। देखो PGDM best course marketing financial management, इसमें इंटेक है 360, 180 मार्केटिंग में, 60 फाइनेंस में एंड 60 डीसीपी, ड्यूअल कंट्री प्रोग्राम होता है इसका। एंड 120 इसमें इंटेक है बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर का, PGDM BFS. Eligibility bachelor degree with 50% marks. देखो ये तो नॉर्मली हर कॉलेज का है, 50% मार्क्स तो चाहिए। एंड रिमेंबर ये कट ऑफ है, बहुत रेयर कंडीशन में होता है कि 50% वाले को एडमिशन मिल जाता है, 90, 85 अबव ही सब लोग लेते हैं। सिलेक्शन क्राइटेरिया आपको पता है, CAT, XAT, GMAT and PI. अच्छा, इस कॉलेज में सीमेट का रिजल्ट भी लिया जाता है, बट सीमेट बहुत लेट एग्जाम होगा था इस बार भी, बहुत लेट एग्जाम हो, तब तक तो इनका सिलेक्शन क्राइटेरिया पूरा हो गया, लेकिन अगर सीमेट राइट टाइम होगा तो उसका स्कोर भी दे विल एक्सेप्ट, राइट। अच्छा, एक्सेलरेटर परफॉर्मेंस एक पीजीडीएम कोर्स होता है, इसमें भी एलिजिबिलिटी है वही 50% and 5 years of work experience. Actually ये एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम भी बोल सकते हो उसको, लेकिन ये लोग इसको एक्सेलरेटेड प्रोग्राम बोलते हैं। एक्सेलरेटेड प्रोग्राम में क्या होता है कि it is more like executive program, इसमें लीडरशिप पोटेंशियल टेस्ट होता है, मतलब अगर आपने 5 इयर्स जॉब किया हुआ है तो आपको लीडरशिप पोटेंशियल टेस्ट लेते हैं आपका, फिर ऑनलाइन इंटरव्यू होता है। तो कैट का स्कोर इसमें भी वो एक्सेप्ट करते हैं, राइट।
अच्छा, अब हम आते हैं मेन इसका जो है, हम देखते हैं इसका प्लेसमेंट कैसा है। जब भी आप किसी कॉलेज को सेलेक्ट करते हो तो उसकी आरओआई पे देखते हो, आपका जो आपने इन्वेस्टमेंट किया उस पर कितना रिटर्न आपको आ रहा है। तो, टोटल रिक्रूटर्स बहुत अच्छा है 150। मैं हमेशा बोलता हूँ जो कॉलेजेस मेट्रो सिटीज के पास होता है, जैसे एनसीआर में है, दिल्ली के पास है, तो बहुत अच्छा कॉलेज है दिल्ली के हिसाब से। And 150, more than 150 country, uh, companies visited this, uh, campus. Highest CTC international 65 LPA है, highest CTC domestic 34 LPA, average CTC 17.35। तो कंपेयर टू इस फी 19.35, this fee structure is good, ठीक है, 17.35 एलपीए इज गुड। मैं हमेशा बोलता हूँ आप लोग, uh, if you are, uh, asking for this average CTC, देखो जो स्टूडेंट अगर आईएमटी में एडमिशन ले रहा है तो कहीं ना कहीं उसकी स्टैंडिंग तो होगी, एकेडमिक नॉलेज, उसकी पर्सनल इंटरव्यू अच्छा होगा। द पॉइंट इज कैसा आपका कम्युनिकेशन स्किल्स है, राइट। ऐसा नहीं है कि, अ, जो बच्चे बहुत ज्यादा सैलरी ले रहे हैं 34 लैक्स पर एनम, उनका कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छा होता है। They are able to interpret what they know, right. अगर आप जो भी आप जानते हो, अगर आप अच्छे से समझा सकते हो तो you will get good salary. तो आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना है। एमबीए का मतलब ये होता है कि आपको कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव करा देंगे वो लोग। अच्छा, मेजर रिक्रूटमेंट सेक्टर होते हैं इसमें बैंकिंग, फाइनेंशियल सेक्टर, और company Adani, Asian Paint, Airtel, Amazon, Bajaj, BNY and ये सब कंपनी इसमें विजिट करती है, राइट। तो उसी डेटा को हम जरा 22 में देखते हैं। Average package 7.35 lakhs per annum with a median of 16 lakhs per annum. Average of top 100 student 24.99। ROI बहुत अच्छा है कॉलेज का, 93 परसेंटाइल अबव पर, this is good college. Average of top 200 student stand 21.5 lakhs, ठीक है, बहुत अच्छा पैकेज है। 200 स्टूडेंट का 21.5 लैक्स होना। Highest inter salary 65.6 lakhs, highest domestic 34। More than 40% companies are first time recruiter yielding 36% of placement. बहुत बढ़िया रिजल्ट है, प्लेसमेंट अच्छा है, आप इस कॉलेज को टारगेट कर सकते हो। मैं बताऊंगा किस तरह से करना है। देखो यहाँ पर ईयर वाइज ईयर इनका सीटीसी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, एवरेज सीटीसी इंक्रीज हो रहा है। 2019 से कंपेयर करो तो 2023 में 17, it is almost 50% increase. तो दिस इज गुड। अच्छा है इस कॉलेज के बारे में कि इसका हर साल इंक्रीज हो रहा है। कोविड पीरियड में थोड़ा डाउन हुआ था, but, uh, otherwise it is increasing. अब eligibility criteria, 50% मार्क्स होने चाहिए आपके। आप अगर, uh, फाइनल ईयर स्टूडेंट है, still you can fill the form. Uh, इनके जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे तो सीमेट स्कोर IMT Nagpur and IMT Hyderabad में एक्सेप्ट करते हैं, they accept score for IMT Nagpur and Hyderabad CMAT score. अच्छा, यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि कुछ डेट्स याद रखना आपको। जीमेट आपने दिया हो बिटवीन जनवरी 121 टू फरवरी 28 2024 तक, मतलब इसमें जीमेट का ये तीन साल का विंडो लेते हैं, तीन साल के स्कोर पर ये लोग एडमिशन देते हैं। 650 इज गुड स्कोर और 90 प्लस को आपको टारगेट करना है, ठीक है, 90 परसेंटाइल प्लस टारगेट करना है आपको। This is cut off. Last year मेरे कुछ स्टूडेंट 95 परसेंटाइल पर they get the admission in IMT। अच्छा पैकेज, अच्छा प्लेसमेंट उनका हुआ है last to last year. Now कैसे करना है, पहली बात रजिस्टर करना है वेबसाइट पर, फिर अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करनी है, campus preference and test details. अब campus preference and test detail में आप तीन चार जो भी कैंपस आप सेलेक्ट करते हो वो आपको फिल करना है। टेस्ट डिटेल, आप टेस्ट में कौन सा टेस्ट स्कोर देना चाहते हो, कैट, जेट, जीमेट, एकेडमिक्स आपको अपने फिल करना है, नाइन, टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का स्कोर, वर्क एक्सपीरियंस ये आपको फिल करना है। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, fill details about coaching and your knowledge about IMT। Coaching आपने किस कोचिंग से प्रिपरेशन किया कैट, जेट, जीमेट के लिए, वो आपको फिल करना होता है। योर नॉलेज अबाउट आईएमटी वो भी लिखना है। Identification document, undertaking in payments and make payment of application fee. तो प्रोसेस इजी है, इफ अ नॉर्मल स्टूडेंट जो फॉर्म भरता है उसके लिए प्रोसेस बहुत आसान है। अच्छा, अब हम आते हैं IMT Ghaziabad में जो एडमिशन का जो फुल प्रोसेस है वो क्या क्या है। सबसे पहले तो आपको टेस्ट स्कोर पे देखना है, ठीक है, कैट 22 या कैट 23 और जेट 24 का स्कोर, जीमेट का score, then critical thinking, personal interview में आपका क्रिटिकल थिंकिंग देखेंगे, they will check communication and interpersonal interpersonal skills, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन स्किल्स पर वर्क करना, मैं हमेशा बोलता हूँ। वर्क एक्सपीरियंस देखेंगे आपका ड्यूरेशन, इसके भी मार्क्स होते हैं। एकेडमिक डाइवर्सिटी, नॉन इंजीनियर्स को कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं, हर कॉलेज का अपना अपना अलग पार्ट है, यहाँ पे दो मार्क्स मिलते हैं आपको if you are non engineer. Then academic scores पे भी मार्क्स मिलते हैं, देन फाइनली पर्सनल इंटरव्यू। तो आपका टेस्ट स्कोर हो गया, work experience, academic diversity, academic scores and personal interview. तो ये सारी कुछ क्राइटेरिया है to get admission into this college. And कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स, ओके, याद रखना, IMT common application open September approximate 5। These are all dates, tentative dates है, दे कैन चेंज। तो आप सितंबर uh, के फर्स्ट वीक में you can check IMT website. तो एप्लीकेशन ओपन होती है सितंबर 5। नॉर्मली हर अच्छे कॉलेजेस अपनी uh, जो एप्लीकेशन क्लोज कर देते हैं बिफोर कैट एग्जाम, ठीक है। ये भी क्या करेंगे, IMT common application closes नवंबर 25, 23, कैट से दो दिन पहले। अब होगा क्या, they will reopen the application.
अब ये मुझे समझ नहीं आता ऐसे लोग क्यों करते हैं। अगर सब लोग कैट का स्कोर ले रहे हैं तो पहले ही अपनी एप्लीकेशन को वो कैट के स्कोर के बाद ही ओपन करें, बट, अ, उनका कुछ, अ, अ, ये हर कॉलेज के बारे में कि वो लोग कैट से पहले अपने, जैसे बाकी कॉलेज मैंने एमडीआई बताया था वो भी कैट से पहले अपना, अ, अ, एप्लीकेशन क्लोज कर देते हैं। अच्छा, IMT admission process start first week of Feb में स्टार्ट हो जाएगा आपका। डिक्लेयरिंग ऑफ रिजल्ट अप्रैल 4 और जून 24 से आपका सेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो this is all about IMT। अम, देखो मैंने हमेशा बोला है क्लास में कि, अ, टॉप 50 कॉलेज से एमबीए करना है, अदरवाइज नहीं करना है। मैं, अ, नो योर कॉलेज के सीरीज में बहुत, अ, सारे कॉलेज की डिटेल आपके पास लेकर आ रहा हूँ। मैंने एमडीआई के बारे में बताया, मैंने आपको आईएमटी के बारे में बताया, iim के बारे में मैं वन बाई वन सारे आईएम्स को धीरे धीरे आपके डिटेल शेयर करूंगा, किस परसेंटाइल पे क्या क्या आपको रिक्वायर्ड है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपको एमबीए करना है, टॉप एमबीए कॉलेजेस से करना है, टॉप 50 का टारगेट लेके चलना है। Make a target of CAT में जो परसेंटाइल आपको 95 अबव पे टारगेट करना है, ठीक है। जो टॉप 10 या 15 कॉलेज 98 प्लस लेते हैं, अगर आप 95 की कैटेगरी में आते हो तो this IMT is very good college. We will meet you with some details of some other colleges in the next video.